नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru 2.0 पर। दोस्तों मैं अजीत आपके लिए इस वीडियो में rajasthan सामान्य ज्ञान से संबंधित 100 प्रश्न लेकर आया हूं। ये 100 प्रश्न 100% इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। चाहे आप पुलिस का एग्जाम दे रहे हैं, पटवारी दे रहे हैं, शिक्षक का एग्जाम दे रहे हैं, rajasthan स्टेट का कोई भी एग्जाम हो, उन सभी एग्जाम्स के लिए प्रश्न 100% इंपॉर्टेंट है। तो इनको रट लीजिए, घोट कर पी जाइए, क्योंकि ये प्रश्न अगर आपसे बन गए तो ये समझ लीजिए 25% स्कोर आपका आसानी से स्टेट जीके में गेन कर सकते हैं आप। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सारे प्रश्न उपयोगी हैं तो अपने सभी दोस्तों तक फैला दीजिएगा। जो जो प्रश्न जिस जिस परीक्षा में पूछे गए हैं वो भी मैं आपको बताते जाऊंगा। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। बात करेंगे पहले प्रश्न की, बांगड़ के गांधी के बांगड़ के गांधी किस जिले के रहने वाले थे? तो बांगड़ के गांधी डूंगरपुर जिले के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजपूताना नाम का प्रयोग सर्वप्रथम कब एवं किसने किया था? तो राजपूताना नाम का प्रयोग 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने सबसे पहले किया था। 1 नवंबर 1956 को rajasthan में कितने जिले थे? तो 1 नवंबर 1956 को rajasthan में 26 जिले थे। 1113 में किस चौहान शासक ने अजमेर नगर का किला बनवाया था? तो 1113 में अजय राज नामक चौहान शासक ने अजमेर नगर का किला बनवाया था। 1207 ईस्वी में किस कछवाहा शासक ने मीनों को परास्त कर आमेर को राजधानी बनाया? तो 1207 में कोकिल देव ने मीनों को परास्त कर आमेर का आमेर को अपनी राजधानी बनाया। चौदह सौ उनतालीस, फोर्टीन थर्टी नाइन में महाराणा कुंभा के काल में रणकपुर में जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो 1439 में महाराणा कुंभा के काल में रणकपुर में जैन मंदिरों का निर्माण जैन श्रेष्ठी धानक ने करवाया था। चौदह सौ अड़सठ, फोर्टीन सिक्सटी एट में महाराणा कुंभा की हत्या किसने की? तो उदा ने, उधम सिंह प्रथम ने 1468 में, 1468 में महाराणा कुंभा की हत्या की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चौदहवीं शताब्दी में किस झील का निर्माण किया गया था rajasthan में? तो नक्की झील का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में किया गया था। 1509 में मेवाड़ का शासक कौन बना? तो 1509 में मेवाड़ का शासक राणा संग्राम सिंह बने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1543 में जैतारण गांव में सामेल की लड़ाई किन के बीच हुई थी? तो 1543 में जैतारण गांव में सामेल की लड़ाई शेरशाह सूरी और राव मालदेव के बीच में हुई थी।
1559 में उदयपुर शहर के संस्थापक के रूप में इतिहास में किसे श्रेय दिया गया है? तो महाराणा उदय सिंह द्वितीय को उदयपुर शहर के संस्थापक के रूप में इतिहास में जाना जाता है। 1559 में स्थापित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1572 से 1573 ईस्वी में अकबर ने जोधपुर किसको सुपुर्द कर दिया था? तो 1572 से 1573 ईस्वी में अकबर ने जोधपुर जो है मोटा राजा उदय सिंह को सुपुर्द कर दिया था। 17 मार्च 1527 को खानवा, जो कि भरतपुर में है, युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो 17 मार्च 1527 में खानवा का युद्ध जो है महाराणा सांगा और बाबर के बीच में हुआ था। 1755 में मुगल साम्राज्य के पतन के बाद किस मराठा वंश ने अजमेर पर कब्जा किया था? तो 1755 में मुगल साम्राज्य के पतन के बाद सिंधिया मराठा वंश ने अजमेर पर कब्जा किया था। 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ का उद्घाटन अलवर में हुआ था। 1817 में Rajasthan की कौन सी रियासत लॉर्ड हेस्टिंग्स की आश्रित पार्थक्य नीति का प्रथम शिकार हुई? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स की आश्रित पार्थक्य नीति का प्रथम शिकार करौली हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अठारह सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज एवं जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को किसने पराजित किया था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज एवं जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को ठाकुर कुशल सिंह ने परास्त किया था, पराजित किया था। अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के समय कौन कोटा राज्य का पॉलिटिकल एजेंट था? तो मेजर बर्टन अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के समय या उस समय जो क्रांति हुई थी उसके समय कोटा राज्य का पॉलिटिकल एजेंट हुआ करता था। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का राजपूताना में आरंभ कहां से हुआ था? तो नजीराबाद से अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का राजपूताना में आरंभ हुआ था। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के समय Rajasthan का एजीजी कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा Rajasthan का एजीजी जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। 1921 में मेवाड़ में आरंभ हुए भील आंदोलन के नेता कौन थे? तो 1921 में मेवाड़ में आरंभ हुए भील आंदोलन के नेता मोतीलाल तेजावत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1929 में बाल विवाह निरोधक शारदा एक्ट से किसका संबंध था? तो हरविलास शारदा का बाल विवाह निरोधक शारदा एक्ट से संबंध था उन्नीस सौ उनतीस में। 1936 में माघाराम ने बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की, किस स्थान पर है ये? तो 1936 में माघाराम ने बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की, ये बीकानेर में है। हीरा 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास।
को स्थापित बृहद Rajasthan के प्रथम प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को स्थापित बृहद Rajasthan के प्रथम प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री जी बने थे। अंग्रेजों के साथ संधि करने वाली राजपूताना की अंतिम रियासत कौन थी? तो सिरोही रियासत अंग्रेजों के साथ संधि करने वाली राजपूताना की अंतिम रियासत थी। अकबर को आजीवन प्रतिरोध करने वाला प्रथम राजस्थानी शासक कौन था? तो अकबर का आजीवन प्रतिरोध करने वाला प्रथम राजस्थानी शासक चंद्रसेन था। अकबर ने अपनी 1570 की नागौर यात्रा के बाद जोधपुर दुर्ग किसको सौंप दिया? तो अकबर ने अपनी 1570 की नागौर यात्रा के बाद जोधपुर दुर्ग, दुर्ग जो है बीकानेर के राय सिंह को सौंप दिया था। अकबर ने उदयपुर का नाम क्या रखा था? तो मोहम्मदाबाद अकबर ने उदयपुर का नाम रखा था। अजमेर का Rajasthan में विलय कब हुआ? तो 1956 में अजमेर का Rajasthan में विलय हुआ। अजमेर की स्थापना किसने की थी? तो अजमेर की स्थापना अजय पाल ने की थी। अजमेर मेरवाड़ का Rajasthan में विलय कब हुआ? तो अजमेर मेरवाड़ का Rajasthan में विलय 1 नवंबर 1556 को हुआ। अलवर जिले का क्षेत्र प्राचीन काल से किस महाजनपद का भाग रहा है? तो अलवर जिले का क्षेत्र प्राचीन काल से वन रख, ये जो है किसका, इसका आंसर आपके लिए बता देता हूं मैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? अलवर जिले का क्षेत्र प्राचीन काल से किस महाजनपद का भाग रहा है? तो मत्स्य जनपद का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मत्स्य जनपद का भाग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलवर जिले के किस पराक्रमी वीर ने खानवा के प्रसिद्ध युद्ध में महाराणा सांगा के साथ बाबर से युद्ध करते हुए वीरगति प्राप्त की? तो हसन खां मेवाती ने बाबर से युद्ध करते हुए वीरगति प्राप्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अलवर राज्य की स्थापना किसने की? तो राव राजा प्रताप सिंह ने अलवर राज्य की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर कब आक्रमण किया था? तो 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। अश्वमेध यज्ञ संपन्न कराने वाला शासक कौन था? तो सवाई जयसिंह अश्वमेध यज्ञ संपन्न करने वाला शासक था। आहड़ प्राचीन सभ्यता के अवशेष किस जिले से मिलते हैं? तो आहड़ प्राचीन सभ्यता के अवशेष उदयपुर से मिलते हैं। आहड़ संस्कृति के लोग किस धातु से परिचित नहीं थे? तो आहड़ संस्कृति के लोग चांदी से परिचित नहीं थे। आहड़ सभ्यता से प्राप्त उपकरण किससे निर्मित थे? तो आहड़ सभ्यता से प्राप्त उपकरण जो हैं तांबे से निर्मित है। इतावली भारतविद लुइगी टेसीरो टेसीटोरी द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के प्रागैतिहासिक और पूर्व मौर्य व्यक्ति की सर्वप्रथम पहचान Rajasthan के किस स्थान पर की गई है? तो कालीबंगा में की गई है। इतिहासकार गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने राजपूत की उत्पत्ति किससे होना बताया है? तो क्षत्रियों से होना बताया है।
उदयपुर का संस्थापक किसे कहा जाता है? तो महाराणा उदय सिंह द्वितीय को उदयपुर का संस्थापक कहा जाता है। उदयपुर के पास स्थित आहड़ सभ्यता स्थल पर सर्वप्रथम उत्खनन करवाने का श्रेय किसे मिला? तो अक्षय कीर्ति व्यास को उदयपुर के पास स्थित आहड़ सभ्यता स्थल पर सर्वप्रथम उत्खनन कराने का श्रेय प्राप्त हुआ। उदय सिंह द्वारा उदयपुर की स्थापना किस वर्ष की गई? तो पंद्रह यानी कि 1559 में उदय सिंह द्वारा उदयपुर की स्थापना की, की गई। उमराव किस रियासत के सामंत थे? तो उमराव मेवाड़ रियासत के सामंत थे। एक ही आंदोलन किसके नेतृत्व में प्रारंभ किया गया? तो मोतीलाल तेजावत के नेतृत्व में एक ही आंदोलन प्रारंभ किया गया। ऐतिहासिक स्थल मानगढ़ Rajasthan के किस जिले में है? तो ऐतिहासिक स्थल मानगढ़ बांसवाड़ा जिले में है Rajasthan के। औरंगजेब ने जोधपुर के शासक जसवंत सिंह को सोलह ईस्वी के धर्मत के युद्ध में पराजित किया था। धर्मत किस राज्य में स्थित है? तो धर्मत जो है मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। औरंगजेब ने महाराजा अजीत सिंह की रक्षा किससे की थी? तो दुर्गादास राठौर। औरंगजेब से महाराजा अजीत सिंह की रक्षा किसने की थी? तो दुर्गादास राठौर ने की थी। करौली जिले का प्राचीन नाम क्या था? तो गोपाल पाल करौली जिले का प्राचीन नाम था। करौली प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा हुई थी? तो त्रिलोकचंद्र माथुर द्वारा करौली प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। कालीबंगा अवशेष किस नदी के किनारे मिले हैं? तो कालीबंगा अवशेष सरस्वती नदी के किनारे मिले हैं। कालीबंगा शब्द का अर्थ क्या है? तो काले रंग की चूड़ियां कालीबंगा शब्द का अर्थ है। कालीबंगा सभ्यता का विकास कहां पर हुआ है? तो हनुमानगढ़ में सरस्वती दृश्यति के तट पर कालीबंगा सभ्यता का विकास हुआ है। कालीबंगा सभ्यता की खोज का श्रेय किसको जाता है? तो अमलानंद घोष को कालीबंगा सभ्यता की खोज का श्रेय जाता है। कालीबाई भील कहाँ का निवास, कहाँ की निवासी थी? तो कालीबाई भील रस्तापाल डूंगरपुर की निवासी थी। कितने सोपानों में सिरोही का Rajasthan में विलय हुआ था? तो दो सोपानों में सिरोही का Rajasthan में विलय हुआ था। किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी बताया? तो दयाराम साहनी जी ने, इतिहासकार थे ये, कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी बताया। किस किले को जीतने के क्रम में अकबर को जयमहल और फत्ता के प्रबल विरोध का प्रतिरोध का सामना करना पड़ा? तो चित्तौड़ के किले को जीतने के लिए अकबर के लिए जयमल और फत्ता के प्रबल प्रतिरोध का सामना करना पड़ा। किस क्रांतिकारी को 20 वर्ष की सजा देकर सेंट्रल जेल में रखा गया? तो केसरी सिंह बारहट को क्रांतिकारी थे, इनको 20 वर्ष की सजा देकर सेंट्रल जेल में रखा गया था। किस चीनी यात्री ने भीनमाल की यात्रा की थी? तो हेनसांग ने भीनमाल की यात्रा की थी। किस जिले में कालीबंगा की सभ्यता के अवशेष मिलते हैं? तो हनुमानगढ़ जिले में कालीबंगा सभ्यता के अवशेष मिलते हैं।
किस नदी के किनारे गणेश्वर में ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष पाए जाते हैं? तो कांटली नदी के किनारे स्थित गणेश्वर में ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष पाए जाते हैं। किस युद्ध में मेवाड़ के राजा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था? तो बयाना युद्ध में मेवाड़ के महाराणा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था। किस राजपूत शासक ने बाबर के खिलाफ खानवा की लड़ाई लड़ी थी? तो राणा महाराणा सांगा ने, राजपूत शासक ने बाबर के खिलाफ खानवा की लड़ाई लड़ी थी। किस राजा को अभिनव भारत भारताचार्य, हिंदू शरणात सरतान, छाप गुरु, राय रायन एवं दान गुरु की उपाधि से जाना जाता है? तो राणा कुंभा को इन सभी उपाधियों से जाना जाता है। कौन कौन सी उपाधि है? अभिनव भारताचार्य, हिंदू सरतान, छाप गुरु, राय रायन एवं दान गुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस रानी ने अपना सिर काटकर अपने पति के पास भिजवा दिया था? तो हांडी रानी सहल कंवर ने अपना सिर काटकर अपने पति के पास भिजवा दिया था। किस वर्ष अजमेर का विलय Rajasthan में हुआ? तो 1 नवंबर 1956 को अजमेर का विलय Rajasthan में हुआ। किस शताब्दी में राजपूतों का उदय हुआ? तो छठी शताब्दी में राजपूतों का उदय हुआ। किस शहर को संयुक्त Rajasthan की राजधानी बनाया गया था? तो उदयपुर को संयुक्त Rajasthan की राजधानी बनाया गया था। किस शासक के काल में जयपुर को गुलाबी रंग से रंगा गया? तो राम सिंह द्वितीय के शासनकाल में जयपुर को गुलाबी रंग से रंगा गया। किस शासक ने नाराज होने, किस शासक से नाराज होने के कारण 1543 में शेरशाह ने मारवाड़ पर हमला कर दिया था? तो मारवाड़ के शासक मालदेव से नाराज होने के कारण 1543 में शेरशाह ने मारवाड़ पर हमला कर दिया था। किस स्थान को बांगड़ का जलियांवाला बाग कहा जाता है? तो मानगढ़ को बांगड़ का जलियांवाला बाग कहा जाता है। किस स्थान पर सर्वाधिक पौराणिक देवी देवताओं की मूर्तियां मिलती हैं? तो औसिया में सर्वाधिक पौराणिक देवी देवताओं की मूर्तियां मिलती हैं। किसने माउंट आबू के Rajasthan में विलय में महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो माउंट आबू का Rajasthan में विलय में गोकुल भाई भट्ट ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। किसने Rajasthan की बहुरूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया? तो जानकी लाल ने Rajasthan की बहुरूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया। कीका के नाम से कौन लोकप्रिय था? तो महाराणा प्रताप जी कीका के नाम से लोकप्रिय थे। कोटा राज्य प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? तो नैनू राम शर्मा कोटा राज्य प्रजामंडल के संस्थापक थे। कौन से प्रतिहार शासक ने सर्वप्रथम जालौर को अपनी राजधानी बनाया? तो नागभट्ट प्रथम प्रतिहार शासक ने सर्वप्रथम जालौर को अपनी राजधानी बनाया। कौन सा राठौर शासक जो बावन युद्धों का नायक और अंठावन परगनों के रूप में प्रतिष्ठित माना गया है? तो राव मालदेव बावन युद्धों का नायक और अंठावन परगनों के रूप में प्रतिष्ठित माना गया है। कौन सी भू राजस्व व्यवस्था राजा टोडरमल से संबंधित है? तो बटाई भू राजस्व व्यवस्था राजा टोडरमल से संबंधित है। खानवा का युद्ध बाबर ने किसके विरुद्ध लड़ा था? तो राणा सांगा के विरुद्ध लड़ा था।
गिलूंड किस नदी के किनारे स्थित है? तो बनास नदी के किनारे गिलूंड स्थित है। गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील आंदोलन को दबाने के लिए मानगढ़ का नरसंहार जनसंहार किस वर्ष में हुआ था? तो 1913 में हुआ था। चावंड महाराणा प्रताप के किस प्रकार से जुड़ा है? तो मृत्यु स्थान है चावंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेतक नामक घोड़ा किस राजा से संबंधित है? महाराणा प्रताप जी से संबंधित है। चौसा का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया था? तो सिरसा सूरी और हुमायूं के बीच में लड़ा गया था। चौहान साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो वासुदेव चाहमान चौहान शासक, चौहान साम्राज्य का प्रथम शासक था। चौहानों का मूल स्थान कौन सा माना जाता है? तो सपाद लक्ष्य चौहानों का मूल स्थान माना जाता है। जनजाति वर्ग के उत्थान के लिए गोविंद गुरु के गोविंद गुरु ने किस संस्था की स्थापना की थी? तो संप सभा की स्थापना की थी। जयपुर प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो जमुना लाला बजाज जयपुर प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे। जयपुर शहर को गुलाबी रंग से किस राजा के द्वारा रंगवाया गया था? तो राम सिंह द्वितीय द्वारा। जय जयसिंह ने जंतर मंतर किस शहर में बनवाया? तो जयपुर, बनास, मथुरा में जयसिंह ने जंतर मंतर बनवाया। जहांगीर ने किस राज्य के शासक को मुगल दरबार में उपस्थित होने की छूट दी? तो मेवाड़ के शासक को मुगल दरबार में उपस्थित होने की छूट दी। जेल में जिंदा जला दिए जाने वाले क्रांतिकारी नेता कौन थे? तो सागरमल गोपा जेल में जिंदा जला दिए जाने वाले क्रांतिकारी थे। जोधपुर के निकट औंसिया में मंदिरों का समूह किस वंश की देन है? तो प्रतिहार वंश की देन है। जोधपुर के संस्थापक कौन है? तो राव जोधा जोधपुर के संस्थापक हैं। झुंझुनू व भरतपुर के संस्थापक कौन थे? तो मोहम्मद खां और राव अर्जुन देव झुंझुनू और भरतपुर के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोहम्मद खां और राव अर्जुन देव। टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक कौन था? तो टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक मीर खां पिंडारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, डाकन प्रथा को अवैध घोषित करने अवैध घोषित किसने किया? तो डाकन प्रथा को अवैध घोषित महाराणा स्वरूप सिंह ने किया। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है डूंगरपुर प्रजा मंडल की स्थापना किसने की? डूंगरपुर प्रजा मंडल की स्थापना किसने की? ये क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। दोस्तों rajasthan से संबंधित जितने भी दोस्त आपके तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए क्वेश्चंस आप शेयर कर लीजिए, क्योंकि स्टेट लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपकी मदद से हो सकता है किसी की लाइफ बन जाए। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें जिससे नोटिफिकेशन मिलते रहें आपको, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे हम भी आपके लिए मेहनत कर सकें ज़्यादा से ज़्यादा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।